नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों, gk के प्रश्न सभी पढ़ते हैं, लेकिन जो प्रश्न ऐसे हैं हर एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, आप इनको मुख्य रूप से पढ़ लीजिए, फिर एक्स्ट्रा चाहे आप कितना भी पढ़ते रहें। तो आज इस वीडियो में मैं आपके लिए वैसे ही प्रश्न 100 लेकर आया हूं जिसको बिना पढ़े कोई भी परीक्षा में नहीं जाना है आपके लिए, क्योंकि इनसे ही प्रश्न बार-बार रिपीट होते हैं। वन लाइनर क्वेश्चन है, स्पीड में वीडियो रहेगा, सारा वीडियो देखिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। चलिए अभी हम शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न है, किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो प्रोफेसर अमर्त्य सेन को एकमात्र भारतीय जिनको अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। वायुमंडल की सबसे निचली सतह को क्या कहते हैं? तो क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे निचली सतह को कहते हैं। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो विलियम बेंटिंक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। भारत में कौन सा राज्य एस्बेस्टस का सर्वाधिक उत्पादक करता है? तो राजस्थान एस्बेस्टस का सर्वाधिक उत्पादक करता राज्य है। किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित कर ली थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित कर ली थी। धर्मचक्र प्रवर्तन कहाँ किया गया था? तो धर्मचक्र प्रवर्तन जो है ये सारनाथ में किया गया था। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी दयानंद जी ने आर्य समाज की स्थापना की थी। पुस्तक द अनसीन इंदिरा गांधी के लेखक इनमें से कौन हैं? तो डॉक्टर पी के माथुर साहब पुस्तक द अनसीन इंदिरा गांधी के लेखक हैं। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? तो लाल रक्त कणिकाएं अस्थि मज्जा में बनती हैं। किसने बाबर को सर ए पुल के युद्ध में पराजित किया था? तो सैबानी खान ने बाबर को सर ए पुल के युद्ध में पराजित किया था। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई। कौन सा देश कुल क्षेत्रफल तथा कुल जनसंख्या 2014 के मुताबिक दोनों ही दृष्टि में विश्व में पांचवें नंबर पर है? तो ब्राजील विश्व में पांचवें नंबर पर है। किस उपकरण के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? तो डायनेमो के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम क्या है? तो लाल बहादुर शास्त्री के समाधि स्थल का नाम विजय घाट है। स्मार्ट सिटीज मिशन के मिशन में जल तथा मलजल सीवरेज का वित्त पोषण जिस राजस्व से होगा वह कौन सा होगा? तो स्मार्ट सिटी मिशन में जल और सीवरेज को वित्त पोषित करने के लिए चुंगी तथा प्रवेश कर से कर जो है दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है?
एक किलोबाइट में कितने बाइट होते हैं? तो एक किलोबाइट में 1024 बाइट होते हैं। Indian national movement the long term dynamics का लेखक कौन है? तो बिपिन चंद्र जी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? तो राष्ट्रीय झंडे की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात राइट आंसर हो जाएगा तीन अनुपात दो है। जनगणना की 2011 के अनुसार किस राज्य में शिशु मृत्यु दर सबसे कम थी? तो शिशु मृत्यु दर सबसे कम ये है केरल में। भरतनाट्यम नृत्य शैली मुख्य रूप से किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? तो भरतनाट्यम मुख्य रूप से तमिलनाडु से संबंधित है। मध्य प्रदेश के पीतमपुर किसके लिए जाना जाता है? तो ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए मध्य प्रदेश का पीतमपुर जो है वो जाना जाता है। दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का नाम क्या है? तो दिल्ली स्थित महात्मा गांधी जी की समाधि का नाम राजघाट है, राइट आंसर है। किसने लुप्त होती महिलाओं के विचार को दिया था? तो राइट आंसर हो जाएगा लुप्त होती महिलाओं के विचार को अमर्त्य सेन ने दिया था। पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण से होती है? तो कैल्शियम की कमी के कारण पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी होती है। फसलों में पर्णीय छिड़काव के लिए सबसे उपयुक्त उर्वरक कौन सा है? तो फसलों में पर्णीय छिड़काव के लिए सबसे उपयुक्त उर्वरक यूरिया है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो मंगल पांडे जी ने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था। भारतीय सुदूर दूरस्थ संवेदन संस्थान आई I R S कहाँ स्थित है? तो भारतीय सुदूर दूरस्थ संवेदन संस्थान देहरादून में है। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने नारा दिया था। निर्जलित व्यक्ति को क्या नहीं पीना चाहिए? तो निर्जलित व्यक्ति को जो है अल्कोहल नहीं पीना चाहिए। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कन्याकुमारी है। स्वच्छ भारत कार्यक्रम हेतु केंद्र सरकार ने 6 नवंबर 2015 को उपकर लगाया। इस उपकर की दर क्या थी? तो इस उपकर की दर थी पॉइंट फाइव जीरो प्रतिशत। मनुष्य की आंख में किस वस्तु का प्रतिबिंब, किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? तो मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है। भारत पर सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कहाँ से आए थे? तो भारत पर सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी जो हैं अरब से आए थे। वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में भारत आया था। राइट आंसर हो जाएगा। हरे पौधे द्वारा भोजन बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो हरे पौधे के द्वारा भोजन बनाने की प्रक्रिया प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण है? तो यह भारतीय संविधान का एक प्रमुख स्रोत है, इसीलिए यह महत्वपूर्ण है। वर्ष 2014 में विश्व के 186 देशों में मानव विकास सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान था? तो भारत 130वें नंबर पर था। संविधान सभा की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे।
लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य के शासक ने की थी? तो हैदराबाद के निजाम ने सबसे पहले संधि की थी। पेरियार वन्यजीव किस राज्य में स्थित है? तो पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य जो है केरल राज्य में स्थित है, राइट आंसर है। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो मानव शरीर की पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि बोलते हैं। भारत सरकार ने राष्ट्रीय विकलांग वित्त निगम की स्थापना किस मंत्रालय के अंतर्गत की है? तो राष्ट्रीय विकलांग वित्त निगम की स्थापना सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत हुई है। नोबेल पुरस्कार पाने वाला पहला भारतीय नागरिक कौन था? तो रविंद्रनाथ टैगोर। 1913 में नोबेल पुरस्कार सबसे पहले इन्हें मिला था। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में 10 लाखी मिलियनरी नगरों की संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश में 10 लाखी नगरों की संख्या 7 है, राइट आंसर हो जाएगा। किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता है? तो विटामिन के की कमी हो जाने पर खून का रुकाव बंद नहीं होता है। किस, किसने रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की स्थापना की थी? तो सुभाष चंद्र बोस जी ने रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की स्थापना की थी। विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो जापान की जुनको तबई माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला थी। पौधों में फ्लोएम मुख्यतः किसके लिए जिम्मेदार होता है? तो फ्लोएम जो है फूड ले जाने के लिए, आहार वहन के लिए जिम्मेदार होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजिनी नायडू जी भारत की पहली महिला राज्यपाल थी, राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो विटामिन सी आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है। सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक के रहे? तो सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास राजा राम मोहन राय के रहे। भारत में प्रथम पुरापाषाणिक उपकरण की खोज करने वाले रॉबर्ट ब्रूस फुटे कौन थे? तो ये एक भूगर्भ वैज्ञानिक थे। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो अरुणाचल प्रदेश में भारत में सबसे पहले सूर्य निकलता है। किस देश में कपास के प्रति हेक्टेयर उत्पादन 2014 में विश्व में सर्वाधिक था? तो ऑस्ट्रेलिया में कपास का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। डीएनए की द्विगुणित कुंडली का पता किसने लगाया? तो वॉटसन और क्रिक ने डीएनए की द्विगुणित कुंडली का पता लगाया। शतपथ ब्राह्मण में उल्लेखित राजा विदेध माधव ने, माधव से संबंधित ऋषि कौन थे? तो ऋषि गौतम रहुगण राजा विदेध माधव से संबंधित थे। हवा महल कहाँ पर है? तो हवा महल जयपुर में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। चीसा पानी गार्ज कहाँ है? तो चीसा पानी गार्ज नेपाल में है। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश से लगती है? तो भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा बांग्लादेश से लगती है। अठारह सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या किस प्रांत से थी? तो सर्वाधिक सिपाही अवध से थे।
वर्ष 2013-14 में संघीय सरकार के कर आगम साधनों में सबसे बड़ा स्रोत क्या था? तो सरकार को सबसे बड़ा स्रोत सामूहिक कर से मिलता था। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो सबसे छोटा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। राइट आंसर हो जाएगा। किस प्रख्यात समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्मयोग तथा राजयोग नामक पुस्तकें लिखी? तो इनका नाम है स्वामी विवेकानंद जी। राइट आंसर हो जाएगा। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? तो सबसे पहले मानव के द्वारा जो है तांबे का प्रयोग किया गया। राइट आंसर हो जाएगा। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? तो चाणक्य कौटिल्य प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट किस देश में है? तो विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। भारतीय दूरस्थ संवेदन संस्थान कहाँ पर है? तो भारतीय दूरस्थ संवेदन संस्थान देहरादून में है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया? तो अनुच्छेद 343 के द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया। कौन सा एक सूचकांक भारत में गरीबी की तीव्रता को माप के लिए सबसे उपयुक्त है? तो बहु बहुआयामी गरीबी सूचकांक गरीबी की तीव्रता की माप के लिए सबसे उपयुक्त है। राइट आंसर हो जाएगा। द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? तो यह कथन पास्कल के नियम से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा। किस गुप्त शासक ने हूणों को पराजित किया था? तो स्कंद गुप्त ने हूणों को पराजित किया था। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन है? तो संतोष यादव जी माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला हैं। वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? तो दयानंद सरस्वती जी ने वेदों की ओर लौटो नारा सबसे पहले दिया था। फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय सम्मान कौन सा है? तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार सर्वोच्च सम्मान है। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा था। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो मधुमेह के उपचार में इंसुलिन का प्रयोग होता है। कौन सी भारत की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है? तो फ्लिपकार्ट भारत की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है। राइट आंसर हो जाएगा। गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर है। 8 अगस्त 1942 में कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन कहाँ प्रारंभ किया था? तो कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन बम्बई में प्रारंभ किया था। लोह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? तो लोह पुरुष सरदार पटेल जी को कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। किस द्वीप समूह को शीप द्वीप कहा जाता है? तो फरो द्वीप समूह को शीप द्वीप कहा जाता है।
कंप्यूटर भाषा में डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब क्या है? तो ट्रिपल डब्ल्यू मतलब वर्ल्ड वाइड वेब। भारत में प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? तो भारत में प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण दामोदर नदी पर किया गया। राइट आंसर हो जाएगा। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो ओणम प्रसिद्ध त्योहार है केरल का। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण जनसंख्या का सबसे अधिक अनुपात किस राज्य में है? तो ग्रामीण जनसंख्या का सबसे अधिक अनुपात हिमाचल प्रदेश में है। जनरल डायर जलियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़ा था जो, उसकी हत्या किसने कर दी थी? तो उधम सिंह जी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में है? तो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में है। राइट आंसर हो जाएगा। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? तो अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश काला दिखाई पड़ता है। राइट आंसर हो जाएगा। भारत अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का सदस्य कब बना? तो भारत अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का सदस्य 1945 में बना। संसार का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा कौन सी नदियां बनाती हैं? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र सुंदरबन डेल्टा बनाती हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले पहले भारतीय अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री जी ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था। मानव शरीर में किस अंग के द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? तो गुर्दे के द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है। भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ है? तो भारतीय सब्जी शोध संस्थान वाराणसी में है। राइट आंसर हो जाएगा। 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। राइट आंसर हो जाएगा। किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाते हैं? तो मेजर ध्यानचंद जी के जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाते हैं। किस दिन मनाते हैं कमेंट करके बताइए। किसके शासनकाल में डिमेकस भारत आया था? तो बिंदुसार के शासनकाल में डिमेकस भारत आया था। तो दोस्तों ये थे आपके 100 gk के क्वेश्चन। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।